आमादी पाटी की राजसभा सांसर्थ स्वाती मालीवाद जो इन दिनों मीडिया में छाई दी हैं सुर्खियों में बनी दी हैं जिनका आरोप है कि उनके साथ मारपीट की गई दुर्वहवार किया गया और ये मारपीट किसी और नहीं बलकि अर्विंद के जिवाल के पीए बिभब कुमार ने किया है अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर ये पूरा मामला क्या है सवाल ये भी उठ रहे हैं कि आखिर क्या वज़ा रही है मारपीट के पीछे की और क्यों ये मामला इतना जादा तूल पकड़ता जा रहा है इस पूरे मामले के बारे में आपको पू जिसकी बाद सीम अर्वन के उजिवाल ने शाम पांच बजे एक पीसी की और सोरान उन्होंने कहा कि कल यानी के रहिवार को बारा बजे अपने निताओं के साथ बीजेपी हेड़कॉर्टर आ रहा हूं जिसे जेल में डालना चाहते हैं जेल में डाल दें लगतार इस पूरी म मुखय मंदरी अर्वन के उजिवाल के नीजी सचीव विभभ कुमार ने सीम अवास पर आमावनीपार्टी के संस्थापक सदस्यों मिजझ और वरतमान में आपकी राजिसाभारसांसत स्वाती मालीवाल के सब मार्पीर की जैसे आमावनीपार्टी ने इसकेस से पल्ला जह इतना ही नहीं आप ने इसे बीजेपी का शड़ींद्र बता दिया और मालीवाल को बीजेपी का महरा बता दिया दिली की मंदरी आतिश्वी मे शुकरवार को की सी की और कहा कि स्वाती मालिवाल जी को दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केज़िवाल की घर 13 मही को सुभा भेजा गया इस साज़श का इरादा था केज़िवाल पर जूठे आरोप लगाना स्वाती मालिवाल इस साज़श का चेहरा थी स्वाती बीजेपी का मोहरा थी तो यहीं इसके बाद स्वाती मालिवाल ने भी आम आगमी पार्टी पर पलटवार करते हुए सोचिल मीडिया साइट एक्स पर लिखा कि पार्टी में कलके आये निटाओं ने 20 साल पुरानी कारिकर्ता को बीजेपी का एजिंट बता दिया। दो दिन पहले पार्टी ने PC में सब सच कबूल लिया था और आज यूटर उन्होंने आगे लिखा कि एक गुंडा पार्टी को धमका रहा है ये गुंडा यानिकी विभवकुमार वो यहाँ पर आगे कहती हैं कि ये गुंडा ये धमकी दे रहा है कि मैं अगर अरस्थ हो वही राज़ितिक बयानबाजी के बीच दिल्ले पुलिस ने कारवाई भी शुरू कर दी है और दिल्ले पुलिस शुकरवार शाम को सीम अर्विन के जीवाल के आवास पर पहुंची थी जहां ये सीन फिर से रिक्रियेट किया गया और वहां पर मौजूद स्टाफ से पहुंच गया हलाकि इस पूरे मामने पर विववक कुमार ने भी स्वाती मालीवाल पर कई सारे आरोप लगाए है और पुलिस शुकरवार दिकी है आगे इस मामने में क्या कुछ अब्रीट सामने आएगा आपको बताएंगे बड़े अब्रीट के लिए आप जूदे नियू सेटीन बिहार जहारखन के साथ